हेलो स्टूडेंट्स, आज इस प्रैक्टिकल वीडियो में हम एक डॉक्यूमेंट में कौन-कौन सी चीज़ों को इंसर्ट कर सकते हैं यह देखेंगे। सबसे पहले हम Writer document में एक text document को ओपन कर लेते हैं और इस text document में हम क्या-क्या इंसर्ट कर सकते हैं, कौन-कौन से ऑप्शंस हमारे पास दिए गए हैं, इसके बारे में आज हम इस वीडियो में देखेंगे। आपको स्क्रीन पर एक डॉक्यूमेंट दिख रहा होगा। हम इस डॉक्यूमेंट में इंसर्ट मेन्यू में दिए गए ऑप्शंस में कुछ ऑप्शंस का इस्तेमाल करके आज देखने वाले हैं। इस इंसर्ट मेन्यू में आपको हेडर, फुटर, पेज नंबर यह ऑप्शंस भी, फुट नोट और एंड नोट जैसे ऑप्शंस भी दिए गए हैं, जिनके बारे में हम पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं। साथ ही साथ इस इंसर्ट मेन्यू में दिए गए कुछ ऑप्शंस को बार-बार इस्तेमाल करने के लिए हमारे पास टूल बार में भी इन ऑप्शंस को दिए गए हैं। जैसे कि अगर मुझे टेबल इंसर्ट करना है तो यहाँ पर टेबल का ऑप्शन है, इमेज का भी है, चार्ट का है, टेक्स्ट बॉक्स का है, पेज ब्रेक का है, किसी फील्ड को इंसर्ट करना है, किसी स्पेशल कैरेक्टर, हाइपरलिंक और भी अलग-अलग ऑप्शंस यहाँ पर दिए गए हैं। इन्हीं में से कुछ ऑप्शंस के बारे में आज हम इस प्रैक्टिकल वीडियो में प्रैक्टिकल करके देखेंगे। सबसे पहले हम एक इमेज इंसर्ट करके देखेंगे कि इस text document में एक इमेज को कैसे इंसर्ट किया जा सकता है, कैसे जोड़ा जा सकता है। इसके अलग-अलग तरीके हैं। हम एक तरीका देख लेते हैं। सबसे पहले जिस जगह पर हमें इमेज इंसर्ट करना है वहाँ पर हम क्लिक करें। क्लिक करने के बाद Insert Image के ऑप्शन पर जाकर क्लिक करें। हमारे सामने एक विंडो ओपन होगी जहाँ पर हम कंप्यूटर में मौजूद फाइल्स में से जिस भी पिक्चर को इंसर्ट करना चाहते हैं उसे इंसर्ट कर ले सकते हैं। मान लीजिए मैं यहाँ पर इस मोबाइल की इमेज को अपने डॉक्यूमेंट में इंसर्ट करना चाहता हूँ। इसे सिलेक्ट करके मैं ओपन पर क्लिक करता हूँ। आप देख रहे होंगे कि यह इमेज मुझे अब इस डॉक्यूमेंट में दिखाई दे रही है। हम एक बार इमेज इंसर्ट करने के बाद उसे रिसाइज कर सकते हैं, क्रॉप कर सकते हैं, उसे एडिट कर सकते हैं। अलग-अलग काम हम उस इमेज के साथ कर सकते हैं। कुल मिलाकर कहें तो हम उसे अपने ज़रूरत के हिसाब से मॉडिफाई कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं, एडिट भी कर सकते हैं। इस इमेज को हम एक जगह से दूसरी जगह मूव भी कर सकते हैं। इसी तरीके से हम चार्ट के ऑप्शन से चार्ट को इंसर्ट कर सकते हैं, टेक्स्ट बॉक्स के ऑप्शन से टेक्स्ट बॉक्स को इंसर्ट कर सकते हैं, हाइपरलिंक के ऑप्शन से हाइपरलिंक को भी इंसर्ट किया जा सकता है। आगे बढ़ें और यह देखें कि कैसे हम एक text document में स्पेशल कैरेक्टर्स को इंसर्ट कर सकते हैं। यह तो हमने एक इमेज को इंसर्ट करके देख लिया, ज़रूरत पड़ने पर हम इसे एडिट भी कर सकते हैं। अब हम एक text document में किसी भी जगह पर यदि हमें कोई स्पेशल कैरेक्टर चाहिए तो उसके लिए हमें क्या करना होगा यह देखेंगे। सबसे पहले उस जगह पर क्लिक करें जहां पर हमें एक स्पेशल कैरेक्टर की ज़रूरत है। अब स्पेशल कैरेक्टर के ऑप्शन पर जाकर उसके ड्रॉप डाउन मेन्यू पर हम क्लिक करते हैं जहां पर हमें कुछ स्पेशल कैरेक्टर दिखाई देते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर मोर कैरेक्टर्स का एक ऑप्शन दिया गया है जिस पर क्लिक करने से हमें बाकी सभी स्पेशल कैरेक्टर भी दिखाई देते हैं। हम इस चार्ट में से जो भी स्पेशल कैरेक्टर इस्तेमाल करना चाहते हैं उसे सिलेक्ट कर सकते हैं। सिलेक्ट करने के बाद हम इंसर्ट पर क्लिक करते हैं तो वह स्पेशल कैरेक्टर हमें हमारे डॉक्यूमेंट में दिखाई देने लगता है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, मैंने एक स्पेशल कैरेक्टर का इस्तेमाल किया। इस तरह हम हमारे डॉक्यूमेंट में स्पेशल कैरेक्टर को इंसर्ट कर सकते हैं। हम इसी प्रकार से एक text document में कुछ Shapes को भी इंसर्ट कर सकते हैं। इसके लिए हमारे पास फिर से वही ऑप्शन है कि जिस जगह पर हम शेप को इंसर्ट करना चाहते हैं उस पर क्लिक करें, Shapes के ऑप्शन पर जाएं और उसके ड्रॉप डाउन मेन्यू पर क्लिक करें। यहाँ पर हमें कई सारे अलग-अलग Shapes दिए गए हैं जिनमें से हमारी ज़रूरत के हिसाब से हम एक शेप को पसंद कर सकते हैं। इनके अलावा हम इंसर्ट मेन्यू में जाकर शेप के मेन्यू पर जाकर अलग-अलग प्रकार के Shapes को सिलेक्ट कर सकते हैं। आपको स्क्रीन पर सारे ऑप्शंस दिखाई दे रहे होंगे। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर स्माइल फेस का एक शेप इस्तेमाल करना चाहता हूँ तो वह मेरे पास मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा हो। इस प्रकार हम एक शेप को अलग-अलग जगहों पर इस्तेमाल कर सकते हैं। हम जिस प्रकार से एक इमेज को इंसर्ट कर रहे थे और उसके बाद में उसे एडिट कर रहे थे, इसी प्रकार से हम यहाँ पर एक शेप को भी इंसर्ट करके एडिट कर सकते हैं। हमारे पास शेप को इंसर्ट करने के बाद उसे एडिट करने के भी कई सारे ऑप्शंस हैं, जिनके बारे में भी हम आगे पढ़ेंगे। इसके बाद यदि मुझे अपने text document में एक टेक्स्ट को कॉलम के रूप में दिखाना है तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा। सबसे पहले मैं एक टेक्स्ट पैराग्राफ को सिलेक्ट करता हूं। सिलेक्ट करने के बाद मैं फॉर्मेट के ऑप्शन पर जाऊंगा और यहां से कॉलम्स के मेन्यू पर क्लिक करूंगा। यहाँ पर मुझसे कॉलम्स की संख्या पूछी जाती है कि कितने कॉलम्स मुझे रखना है। मैं यहाँ दो कॉलम कर देता हूँ। अभी मुझे फ़िलहाल दो कॉलम में इस टेक्स्ट को दिखाना है। यहाँ से मैं स्टाइल भी सिलेक्ट कर सकता हूँ। जिस लाइन को मुझे रखना है मैं उस लाइन को सिलेक्ट करके उसे उसकी विड्थ, उसका कलर और उसकी हाइट रख सकता हूँ। लेकिन फ़िलहाल मैं यहाँ पर कोई लाइन इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ। मैं कॉलम्स को सिलेक्ट करके ओके पर क्लिक करता हूँ। अब आप देखेंगे यहाँ पर कि वही टेक्स्ट अब दो कॉलम में मुझे दिखाई दे रहा है। यहाँ पर इस तरीके से हम टेक्स्ट में कॉलम्स का उपयोग कर सकते हैं। किसी भी शेप या स्टाइल को एडिट करने के लिए सबसे पहले उस स्टाइल को सिलेक्ट करें। सिलेक्ट करने के बाद हमारे पास अलग-अलग ऑप्शंस दिए गए हैं जिनके द्वारा हम उस इमेज या स्टाइल को एडिट कर सकते हैं। आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर मैंने इस इमेज का कलर चेंज कर दिया। आप देख रहे होंगे कि अब इसका जो कलर है और शार्पनेस है वो थोड़ी अलग है। ये एक छोटा सा उदाहरण लिया है हमने कि कैसे हम किसी इमेज या शेप को एडिट कर सकते हैं। यहाँ पर हमें कई सारे अलग-अलग ऑप्शंस दिए गए होते हैं जिनके द्वारा हम किसी भी इमेज या शेप को एडिट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने कुछ ऐसे ऑप्शंस के बारे में पढ़ा जिनके द्वारा हम एक text document में image, shape, special character insert कर सकते हैं। साथ ही साथ हमने यह भी देखा कि कैसे हम टेक्स्ट को कॉलम्स के रूप में शो कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ और ऑप्शंस भी हमें दिए गए हैं, जैसे कि चार्ट, टेक्स्ट बॉक्स, हाइपरलिंक। हम इन ऑप्शंस का इस्तेमाल करके इन्हें भी एक text document में इंसर्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। आगे हम नेक्स्ट वीडियो में टेबल को कैसे इंसर्ट किया जाता है इसके बारे में देखेंगे। Thank you.